जय माँ कामाख्या देवी। आप सभी मेरा अभिवादन स्वीकार करें। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे इस चैनल पर प्रस्तुत होने वाली नई रचनाओं की सूचना आप तक पहुंचती रहे। माँ कामाख्या देवी का कवच परम गोपनीय, महाभय को दूर करने वाला, सर्व मंगल प्रदायक और जीवन की समस्त बाधाओं को दूर करने वाला है। भगवान शंकर ने महामुनि नारद के समक्ष इस कवच को सुनाया था। अपनी मनोवांछित अभिलाषाओं की सिद्धि चाहने वाले मनुष्यों को इस कवच का नित्य पाठ करना चाहिए। माँ कामाख्या devi kavach. ॐ प्राच्यां रक्षतु मे तारा कामरूप निवासिनी, आग्नेयां षोडशी पातु याम्यां धूमावती स्वयं, नैऋत्यां भैरवी पातु वारुण्यां भुवनेश्वरी, वायव्यां सततं पातु छिन्नमस्ता महेश्वरी, कौबेर्यां पातु मे देवी श्रीविद्या बगलामुखी, ऐशान्यां पातु मे नित्यं महात्रिपुरसुन्दरी, ऊर्ध्व रक्षतु मे विद्या मातंगी पीठवासिनी, सर्वतः पातु मे नित्यं कामाख्या कलिका स्वयं, ब्रह्मरूपा महाविद्या सर्वविद्यामयी स्वयं, शीर्षे रक्षतु मे दुर्गा भालं श्रीभवगेहिनी, त्रिपुरा भ्रूर्युगे पातु शर्वाणी पातु नासिकां, चक्षुषी चण्डिका पातु श्रोत्रे नीलसरस्वती, मुखं सौम्यमुखी पातु ग्रीवां रक्षतु पार्वती, जिह्वां रक्षतु मे देवी जिह्वा ललनभीषणा, वाग्देवी वदनं पातु वक्षः पातु महेश्वरी, बाहु महाभुजा पातु कराङ्गुलीः सुरेश्वरी, पृष्ठतः पातु भीमास्या कट्यां देवी दिगंबरी, उदरं पातु मे नित्यं महाविद्या महोदरी, उग्रतारा महादेवी जङ्घोरु परिरक्षतु। गुदं मुष्कं च मेदं च नाभिं च सुरसुन्दरी। पादाङ्गुलिः सदा पातु भवानी त्रिदशेश्वरी। रक्तमासास्ति मज्जादीन पातु देवी शवासना। महाभयेषु घोरेषु महाभयनिवारिणी पातु देवी महामाया कामाख्या पीठवासिनी। भस्माचलगता दिव्य सिंहासनकृताश्रया पातु श्रीकालिका देवी सर्वोत्पातेषु सर्वदा। रक्षाहीनं तु यत्स्थानं कवचेनामपि वर्जितं तत्सर्वं सर्वदा पातु सर्वरक्षणकारिणी। इदं तु परमं गुह्यं कवचं मुनिसत्तम कामाख्या भयोक्तं ते सर्वरक्षाकरं परम्। अनेन कृत्वा रक्षां तु निर्भयः साधको भवेत्। न तं स्पृशेद् भयं घोरं मन्त्रसिद्धिविरोधकं। जायते च मनः सिद्धिर्निर्विघ्नेन महामते। इदं यो धारयेत कण्ठे बाहौ वा कवचं महत्। अव्याहताज्ञः स भवेत् सर्वविद्याविशारदः। सर्वत्र लभते सौख्यं मङ्गलं तु दिने दिने। यः पठेत् प्रयतो भूत्वा कवचं चेदमद्भुतं स देव्याः पदवीं याति सत्यं सत्यं न संशयः।